दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं compound gear train. Simple gear train और coumpound gear train से संबंधित बेसिक जानकारी हम पहले वाले लेक्चर में पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने देखा था कि सिंपल गियर ट्रेन के माध्यम से हम कैसे चूड़ी काटते हैं। इसमें देखा था कि मीट्रिक लेथ पर ब्रिटिश चूड़ी कैसे काटते हैं और ब्रिटिश लेथ पर मीट्रिक चूड़ी कैसे काटते हैं। इस सब की बेसिक जानकारी हम पहले वाले वीडियो में दे चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उसको जाके आप देख सकते हैं। अब देखते हैं compound gear train. Actually compound gear train होती क्या है, इसकी जरूरत क्यों क्यों पड़ी। कई बार क्या होता है, सिंपल गियर ट्रेन के माध्यम से हम लीड स्क्रू की उचित गति प्राप्त नहीं कर सकते। जो हमको चूड़ी काटनी है वो चूड़ी हम नहीं काट सकते सिंपल गियर ट्रेन के माध्यम। इसको हमको जरूरत पड़ती है दो या दो से अधिक गियरों का सेट, जिसका यूज करके हम जो हमको चूड़ी का, काटनी है उस चूड़ी को काट सकें। अब हम सवाल देखते हैं। सवाल में क्या दिया हुआ है, एक गियर ट्रेन की गणना कीजिए, ठीक है, जब जबकि जॉब पर काटे जाने वाली चूड़ियों की संख्या कितनी दी है, छह टीपीआई दी है, और लेथ मशीन के लीड स्क्रू की पिच कितनी है, पांच एम एम। अब आप देख सकते हैं कि जॉब पर काटे जाने वाली चूड़ियों की संख्या कितनी है, छह टीपीआई, जो टीपीआई में दिया हुआ है, ठीक है ना, और लीड स्क्रू की पिच कितनी है, पांच एम एम। इस बात से क्या सिद्ध हो रहा है कि आपकी जो लेथ मशीन है वो क्या है, मीट्रिक लेथ है, क्योंकि लेथ लीड स्क्रू की पिच जो है ना पांच एम एम है। जब लीड स्क्रू की पिच पांच एम एम है तो आप समझ सकते हैं कि लेथ मशीन आपकी मीट्रिक है। अब आपको चूड़ी कौन सी काटनी है, आपको चूड़ी ब्रिटिश काटनी है, क्योंकि आपकी जो चूड़ियों की काटे जाने वाली चूड़ियों की संख्या दी है वो क्या में दी है, टीपीआई में। तो एक चीज तो क्लियर हो गई, ठीक है। अब आगे देखते हैं, आपको एक कंडीशन दी है। कंडीशन क्या दिया है कि आपके पास गियरों का सेट है ना 20 से 120 दांतों के क्रम में उपलब्ध है। अब आपके पास ना तो इससे अधिक चलेगा 120 से और ना 20 से कम चलेगा, मतलब आपको जो गियरों का सेट है आपको 20 से 120 दांतों के बीच में उपलब्ध है, ठीक है। अब एक और दिया है कि 127 दांतों का आपको एक विशेष गियर का यूज करना है। अब इसको भी देखेंगे, 127 दांतों का गियर आप ड्राइवर गियर के रूप में यूज करेंगे या ड्रिवन गियर के रूप में यूज करेंगे, वो आगे देखेंगे। पहले सवाल में किया है जॉब पर काटे जाने वाली चूड़ी, तो दिया है जॉब पर काटे जाने वाली लीड कितनी दी है आपकी, छह टीपीआई, ठीक है। और लीड स्क्रू की लीड कितनी दी है, लीड स्क्रू की लीड यानी पिच कितनी दी है आपको, पांच एम एम, ठीक है। आपका सूत्र क्या होता है, ड्राइवर बटे गियर अनुपात का सूत्र होता है ड्राइवर अपॉन ड्रिवन। पहली वाले वीडियो में हम बेसिक तरीके से क्लियर कर चुके हैं। तो इसका सूत्र क्या होता है, जॉब पर काटे जाने वाली चूड़ी अपॉन लीड स्क्रू की पिच। जॉब पर काटे जाने वाली लीड, जॉब पर काटे जाने वाली पिच या लीड अपॉन लीड स्क्रू की लीड, लीड स्क्रू की लीड। इससे बेसिक जानकारी हम बहुत डिटेल से हम पहली वाली वीडियो में पढ़ चुके हैं। यदि आपने नहीं देखे तो वहां पे जाके देख लीजिए, तभी आपको और, और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो लीड स्क्रू की लीड कितनी दी है आपकी, अब इसमें मान रखते हैं क्या होता है, जॉब पर काटे जाने वाली पिच। अब पिच बराबर क्या, अब इसमें क्या दिया है, छह टीपीआई दिए हैं, तो अब पिच बराबर क्या होता है, पिच बराबर होता है आपका वन अपॉन टीपीआई, टीपीआई। अब वन अपॉन टीपीआई कितने दिए हैं, वन अपॉन सिक्स। तो एक चीज देखते हैं, जॉब पर काटे जाने वाली पिच कितनी दी है आपको, वन अपॉन सिक्स, ठीक है। और लीड स्क्रू की पिच कितनी दी है आपको, पांच एम एम, ठीक है। अब एक चीज यहां पे देखें आप, आपकी जो लेथ मशीन है वो मीट्रिक लेथ मशीन है। क्यों? क्यों लीड स्क्रू की पिच दी है आपको कितनी, पांच एम एम, और जॉब पर चूड़ी कौन सी काटनी है आपको, ब्रिटिश। तो मीट्रिक लेथ पर ब्रिटिश चूड़ी काटने के लिए हम 127 दांतों का गियर ड्राइवर गियर के रूप में यूज कर, यूज करते हैं अपॉन फाइव, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है आपको, इसको सॉल्व करने से ही आपका आंसर आएगा। अब आ-, आगे देखें आप, वन अपॉन सिक्स, ठीक है, इंटू एक सौ सत्ताईस अपॉन पांच इंटू पांच लिख सकते हैं, वन अपॉन सिक्स इंटू, क्योंकि ये बटे में दिया हुआ है तो ये वन अपॉन सिक्स नीचे आ गया आपका, एक सौ सत्ताईस पांच इंटू पांच ये हो गया, ठीक है। अब क्या दिया हुआ है, यदि पचम पच्चीस और पच्चीस छिंके एक सौ पचास होते हैं जो कि एक सौ बीस से ज्यादा है, तो आपको ये, ये चीज का ध्यान भी रखना है कि आपके एक सौ बीस से दा-, ज्यादा भी नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो आप, और आपको coumpound gear train भी बनाना है। तो अब आगे देखें, आगे क्या करेंगे हम, वन अपॉन सिक्स यहां पे कर सकते हैं, वन अपॉन सिक्स इंटू बीस का गुणा ऊपर कर दें और बीस का गुणा नीचे कर दें, क्योंकि आपको coumpound gear train भी बनानी है। अब क्या होता है, इंटू एक सौ सत्ताईस बटे पचम पच्चीस, ठीक है। इसको निकालें तो क्या बीस, बीस आ गए, और यहाँ पे कितने आ गए आपके, छह दूनी बारह यानी एक सौ बीस इंटू एक सौ सत्ताईस अपॉन पच्चीस, ठीक है। ये आपका निकल के आए। तो ड्राइवर गियर कौन कौन से हुए आपके, ड्राइवर गियर हुए आपके 127 दांतों का और 20 दांतों का। और ड्रिवन गियर कौन के कौन से हुए आपके? 120 दांतों का और 25 दांतों का। इसमें देखा आपने बेसिक से कि इसमें दिया है आपको मीट्रिक लेथ दी है, मीट्रिक लेथ पर आपको ब्रिटिश चूड़ी काटनी है, ब्रिटिश चूड़ी काटनी है, उसमें भी आपको कंडीशन दी है कि आपके पास जो गियर सेट है वे 20 से 120 के अनुपात में है और आपको 100 127 दांतों का एक स्पेशल गियर भी यूज करना है। अब वो ड्राइवर के रूप में करना है या ड्रिवन के रूप में करना है वो आपको तय करना है कि लेथ मशीन कौन सी है। यदि लेथ मशीन आपकी मीट्रिक लेथ है तो एक सौ एक सौ सत्ताईस दांतों जो दांतों का जो गियर है उसको हम ड्राइवर गियर के रूप में यूज करते हैं, जैसे कि हमने देखा यहाँ पे। तो आपकी लीड स्क्रू की जॉब पर काटे जाने लीड जॉब पर काटे जाने वाली पिच कितनी दी है? आप दी है आपको 6 टीपीआई, जो कि आपको पिच पिच में बदलना होता है। तो पिच बराबर क्या होता है? वन अपॉन टीपीआई, तो वन अपॉन सिक्स रख लिया, इंटू लीड स्क्रू की पिच कितनी दी है? छह सॉरी पांच इंटू एक सौ सत्ताईस बटे पांच। क्यों एक सौ सत्ताईस क्यों रखे? क्योंकि आपके 127 का आपके पास एक सेट दिया हुआ है, इसको आपने सॉल्व किया तो जे आया। लेकिन यहाँ पे आपकी coumpound gear train नहीं बढ़ रही, इसके लिए हमने आगे क्या किया, 20 का ऊपर नीचे गुणा किया, ठीक है, इंटू एक सौ सत्ताईस अपॉन पच्चीस, तो कितना निकल के आएगा? 20 अपॉन एक सौ बीस इंटू एक सौ सत्ताईस अपॉन एक सौ पच्चीस। तो आपके ड्राइवर गियर कौन कौन से हुए? 127 और 20 का, और ड्रिवन गियर हुआ आपको एक सौ, एक सौ बीस और 27। तो इस, इसके माध्यम से हमने देखा कि गियर ट्रेन की हम गणना कैसे करते हैं। अब अगला सवाल देखते हैं हम, अगला सवाल देखने जा रहे हैं हम कंपाउंड गियर से संबंधित। इसमें दिया है calculate the change gear for cutting 3.4 mm pitch on a lathe with 4 TPI screw gear allowable 20 into 120 step of 5 and 127 teeth। आपको एक चेंज गियर की गणना करना है जिसमें काटे जाने वाली चूड़ी कितनी है, काटे जाने वाली पिच है तीन दशमलव चार एम एम, लीड स्क्रू की पिच दी है आपको 4 टीपीआई, गियर अवेलेबल है आपको 20 से 120 के स्टेप में जो कि 5 के अनुपात में है, और 127 का आपका एक विशेष गियर है। तो दिया हुआ है सवाल में आपका, दिया है जॉब पर काटे जाने वाली लीड कितनी दी है आपको 3.4 mm, ठीक है, पिच। और लीड स्क्रू, लीड स्क्रू कितना है आपका 4 TPI, driver upon driven क्या होता है, जॉब पर काटे जाने वाली पिच अपॉन लीड स्क्रू की पिच, लीड स्क्रू की पिच, ठीक है। अब जॉब पर काटे जाने वाली पिच लीड कितनी दी हुई है आपकी, तीन दशमलव चार, और लीड स्क्रू की पिच कितनी दी हुई है आपको, फोर टीपीआई। टीपीआई यानी पिच बराबर क्या होता है आपको, पिच बराबर होता है वन अपॉन टीपीआई, टीपीआई। तो पिच क्या हुई आपकी, वन अपॉन फोर। जॉब की लीड स्क्रू की पिच कितनी दी हुई है आपकी, पिच नहीं दी हुई, एक्चुअली टीपीआई दी है, तो टीपीआई से आपको पिच में बदलना है, तो पिच बराबर क्या होता है, वन अपॉन टीपीआई, तो वन अपॉन टीपीआई इंटू, अब इसमें एक दिया है 127 दांतों का एक विशेष गियर है, 127 दांतों का आपका एक विशेष गियर है, वो आपको तय करना है कि वो ड्राइवर गियर के रूप में यूज करेंगे या ड्रिवन गियर के रूप में यूज करेंगे। तो आप देख सकते हैं आपकी लेथ कौन सी है, ब्रिटिश लेथ है, क्योंकि ब्रिटिश लेथ पर लीड स्क्रू के टीपीआई दी है आपके चार एम एम, चार, चार टीपीआई दिए हुए हैं, और आपको चूड़ी कौन सी काटनी है, एमएम, यानी मीट्रिक चूड़ी काटनी है, ब्रिटिश लेथ है। जब ब्रिटिश लेथ रहती है तो हम उसको वैल्यू कम देते हैं, मतलब पांच ऊपर और 127 नीचे। इससे पहले देखा कि आपकी मीट्रिक लेथ थी और ब्रिटिश चूड़ी काटनी थी, तो मीट्रिक लेथ थी तो हम इसको वैल्यू कितने देंगे, ज्यादा, तो पांच, एक सौ सत्ताईस आपके ऊपर आते आए थे और पांच नीचे आते, लेकिन इसमें क्या है आपकी ब्रिटिश लेथ है, ब्रिटिश लेथ है तो हम वैल्यू कम देंगे, एक्चुअली याद करने का कॉन्सेप्ट है। तो पांच आप ऊपर रखेंगे। अब इसको आप सॉल्व करें कैसे, थ्री अपॉन फोर इंटू ये वाला फोर आपका ऊपर आ गया इंटू फाइव अपॉन एक सौ सत्ताईस, ठीक है। अब इसको दशमलव यदि हटाते हैं तो यहां पे आप दशमलव हटाए तो यहां पे टेन लिख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अब कितने हो गए आपके, चौंतीस अनुपात दस, पांच चौक बीस अनुपात एक सौ सत्ताईस, ठीक है ना। अब क्या शर्त दी है कि आपके जो गियर हैं 20 से 120 के पांच स्टेप में है, मतलब पांच के अनुपात में है, तो ये कितना चौंतीस दिया है जो कि पांच के अनुपात में नहीं है, और 20 से 120 में दिया है जो कि ड्राइवर गियर आपका 10 में है। तो आपको इसको चेंज करना है। चेंज कैसे करेंगे आप इसको देखें, इसमें यदि कितने का गुणा कर दें हम, अब देख रहे हैं कि इसका कोई अनुपात नहीं बन पा रहा है, ठीक है ना। तो इसको हम अलग तरीके से सॉल्व करते हैं। अलग तरीके से क्या सॉल्व करते हैं, एक्चुअली सही है लेकिन अनुपात नहीं बन पा रहा है। तो आपको क्या करना है, इसको हटाना है, इसको आप और दूसरे, दूसरे तरीके से सॉल्व करें। क्या करें, इसको हम दो से काट, दो से काट, दो पंचे दस और दो एकम दो दो सात चौदह, ठीक है? कितना बना आपका? अब अनुपात में आप एक ऐसी संख्या बनाएँ जो कि पाँच से गुणज में हो, ठीक है ना? तो सत्रह पाना अस्सी, सत्रह पाँच पिचासी, सॉरी, सत्रह पाँच पिचासी हो गए, कितने हो गए आपके? पिचासी, ठीक है, सत्रह पाँच पिचासी। अब नीचे क्या बचा आपका? इसको 127 रख दें, इसको 127 रखें, इंटू ऊपर कितना मतलब चार और पांच। अब सही है। क्या किया आपका, जब सवाल नहीं बन रहा तो आप इसको पांच से काटें, सॉरी दो से काटें, दो पंचे दस, दो एकम दो, दो सात चौदह, तो कितना सत्रह पांच पिचासी और 127 नीचे। आप देख सकते हैं कि एक पिचासी और 127 आ गए। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्या है कि अब आपको ये आंसर नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये आपका पांच के अनुपात में है, 127 वाला गियर है, लेकिन चार और पांच की गियर नहीं है। चा-, चार मतलब आपको दिया है पांच से नीचे नहीं होना चाहिए, पांच के स्टेप में होने चाहिए। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, नॉर्मल बीस से गुणा कर सकते हैं, जैसा कि पिछले वाले सवाल में किया हुआ था। अब क्या हुआ आपका, पिचासी अपॉन एक सौ सत्ताईस इंटू अस्सी और सौ। अब आप बन, अब आपका सवाल बन गया है। तो आपका ड्राइवर गियर कौन कौन से रहेंगे आपको, पिचासी दांतों का, यहां पर लिखें आप, ड्राइवर गियर कौन के रहे, कौन से रहेंगे, पिचासी और अस्सी दांतों का, पिचासी अस्सी दांतों का, और ड्रिवन 127 और 100 दांतों का। कभी-कभी कंडीशन सही नहीं बनती तो उसके लिए क्या और अलग तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपको पांच के स्टेप में भी बनाना है, ठीक है ना, पांच के स्टेप में भी बनाना, 120 से ज्यादा नहीं होने चाहिए और पांच से कम नहीं होने। तो इसके लिए हमने, आपने देख लिया होगा, पांच से काटा सत्रह, सत्रह पांच पिचासी, चार बार काटते थे एक्चुअली पांच से गुणज में नहीं होता, ठीक है ना, तो सत्रह पांच पिचासी। अब कितने हो गए, पिचासी अपॉन एक सौ सत्ताईस, कितने बचे, चार बचे, और आपके नीचे कितने बचे, पांच बचे, ठीक है ना। तो चार बटे पांच में आपका, पांच में आपने बीस का ऊपर नीचे गुणा कर दिया, तो कितने हो गए आपके, अस्सी और सौ हो गए, पिचासी और एक सौ सत्ताईस पहले से थे, ठीक है ना। तो आपका गियर अनुपात क्या बना, एक सौ सत्ताईस आपका ड्रिवन गियर के रूप में, और पिचासी गियर ड्राइवर गियर के रूप में, और अस्सी गियर ड्राइवर और सौ गियर ड्रिवन के रूप में। तो आपने देखा कि हम कंपाउंड गियर के माध्यम से कैसे थ्रेड काटते हैं और compound gear train का कैसे कैलकुलेट करते हैं, जबकि आपको एक कंडीशन दी गई हो, ठीक है ना। तो जल्दी ही हम अगले वीडियो में मिलते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।